हेलो बच्चों, तो आपका स्वागत है हमारे चैनल Baan Education में। तो तो बच्चों आज हम पढ़ने जा रहे हैं हमारे entrance exam Jawahar Navodaya Vidyalaya entrance exam class ninth की एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है बच्चों Friction. और ये जो चैप्टर है बच्चों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अब अब आप पूछिएगा कि ये हमारा चैप्टर इंपॉर्टेंट क्यों है, तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि इस चैप्टर से हमारे एंट्रेंस एग्जाम में बहुत वर्षों से सवाल पूछा जा रहा है, इसीलिए ये जो चैप्टर है हमारा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो चलिए अब मैं बच्चों आपको बता देता हूँ कि हम इस चैप्टर को किस तरह पूरा करने वाले हैं, हम इस चैप्टर को किस तरह पढ़ेंगे। तो देखिए बच्चों मैं आपको बता दूं कि इस चैप्टर का जो भी पीडीएफ नोट होगी, नोट्स की पीडीएफ कॉपी बच्चों मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां से खुद डाउनलोड करके एग्जाम के समय या खुद आप जब मन आपका करे तब आप पढ़ सकते हैं। और बच्चों मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के लास्ट में मैंने आप लोगों के लिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बना के रखा है, जो भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो मैं बना के रखा है बच्चों, वो भी आपको नोट्स में मिल जाएगा। और ये जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है बच्चों वो मैं लाइव करवाने वाला हूँ, आपको लाइव करवाने वाला हूँ। जैसे ही हमारा वीडियो खत्म होगा हम इस क्वेश्चन को इसी वीडियो में करने वाले हैं। तो चलिए बच्चों अब हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों चैप्टर स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपका कोई दोस्त Jawahar Navodaya Vidyalaya entrance exam का तैयारी कर रहा है तो प्लीज़ बच्चों आप उससे भी यह वीडियो शेयर कीजिए। तो चलिए बच्चों अब हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों अब हम देख लेते हैं ये जो हमारा Friction है वो Friction क्या होता है। तो देखिए बच्चों मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि Friction हमारा क्या है। तो बच्चों ये जो हमारा Friction है वो एक प्रकार का क्या है, वो एक प्रकार का बच्चों फोर्स है। और ये कैसा फोर्स है, तो ये बच्चों हमारा कॉन्टैक्ट फोर्स है। क्या है ये जो बच्चों हमारा है वो कॉन्टैक्ट फोर्स है। तो देखिए मैं आपको बता देता हूँ कि कॉन्टैक्ट फोर्स क्या है। तो देखिए कॉन्टैक्ट फोर्स ऐसा फोर्स है जो अगर हम किसी भी ऑब्जेक्ट पे अप्लाई करना चाहते हैं तो हम उसके कांटेक्ट में होके ही अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए अब हम अपने मेन टॉपिक पे आते हैं, ये जो हमारा Friction है वो है क्या। तो देखिए a force which always oppose the motion of one object over another object is called friction. तो देखिए ये क्या है, तो ये जो हमारा Friction है वो क्या करता है, ये एक ऐसा फोर्स है जो मोशन को क्या करता है, वो अपोज करता है, यानी कि a force which always oppose the motion of an object. तो देखिए ये कैसा फोर्स है, ये ऐसा फोर्स है जो कोई भी अगर ऑब्जेक्ट मोशन में है तो ये उसको रोकने का कोशिश करता है। तो चलिए मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूं बच्चों। तो देखिए यहाँ पे देखिए ये क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक लड़का है वो क्या कर रहा है, ये साइकिल चला रहा है। तो मैं आपको बता दूं कि बच्चों ये साइकिल चला रहा है और ये बच्चा अगर पैडल मारना छोड़ देगा तो क्या होगा, ये जो हमारा साइकिल है वो थोड़ा देर बाद रुक जाएगा। ये क्यों रुक जाता है, तो ये बच्चों हमारा सेम टू सेम ये जो है हमारा Friction के कारण रुक पाता है। तो देखिए बच्चों ये क्या हुआ, तो देखिए ये हमारा मोशन में है, ये साइकिल क्या है, ये साइकिल मोशन में है।
तो देखिए अगर इस साइकिल को हम क्या करें, अगर हम इस साइकिल को पाइडल मारना छोड़ दे तो क्या होगा, ये साइकिल हमारा रुक जाएगा। अगर आप इस साइकिल को अगर पाइडल नहीं भी मारिएगा, अगर मारिएगा भी तो ये क्या होगा, ये जो हमारा Friction है वो क्या करेगा, ये हमारा Friction बच्चों क्या करता है, ये कभी भी कोई भी ऑब्जेक्ट है तो उसके मोशन के अपोजिट लगता है। क्या करता है, ये मोशन के अपोजिट लगता है। तो चलिए मैं आपको एक और day to day life example बता देता हूँ। तो देखिए बच्चों, अब अगर आप क्रिकेट खेलते होंगे तो आप अगर क्रिकेट बॉल को ग्राउंड पे फेंक दीजिएगा थोड़ा देर बाद, तो ये क्रिकेट बॉल क्या होता है, ये जो हमारा क्रिकेट बॉल है वो कुछ दूर जाके ये रुक जाता है। ये क्यों रुक जाता है, तो बच्चों ये हमारा है, ये Friction फोर्स के कारण रुक जाता है। क्यों रुक जाता है, ये हमारा Friction के कारण रुक जाता है। तो यहाँ पे क्या हुआ, जो हमारा बॉल मोशन में था उसको रोकने का काम कौन कर रहा है, तो बच्चों वो हमारा Friction कर रहा है। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं। तो बच्चों आगे है हमारा डायरेक्शन ऑफ फोर्स। तो देखिए the, the force of the force of friction act in a direction opposite to the direction in which an object move. तो देखिए बच्चों यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे आपने देखा कि ये मोशन का डायरेक्शन कहाँ है, तो मोशन का डायरेक्शन इस साइड है, लेकिन हमारा जो Friction है, Friction का डायरेक्शन क्या है, उसके अपोजिट में है। तो चलिए मैं एक और एग्जांपल बता देता हूँ। तो देखिए बच्चों ये हमारा एक बॉक्स है, क्या है, ये हमारा एक बॉक्स है। देखिए ये हमारा एक बॉक्स है। तो अगर मान लीजिए इस बॉक्स को हम क्या करेंगे, अगर हम इस बॉक्स को बच्चों पुश करेंगे, तो देखिए पुश करेंगे तो देखिए पुश करना क्या हुआ, तो बच्चों पुश करना भी एक प्रकार का फोर्स है। अगर आप फोर्स एंड प्रेशर चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो प्लीज़ आप जाके पढ़ लीजिएगा, क्योंकि मैंने उस पर भी एक बहुत ही अच्छा वीडियो बना दिया है। तो देखिए ये हमारा बॉक्स का, हम बॉक्स को पुश कर रहे हैं तो बॉक्स का मोशन का डायरेक्शन कहाँ होगा, तो ये जो है बॉक्स हमारा इस साइड जाएगा, लेकिन इस बॉक्स को रोकने का काम कौन कर रहा है, तो देखिए ये जो हमारा यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो हमारा Friction है वो, वो क्या करेगा, इसका मोशन को रोकने का कोशिश करेगा। Friction क्या करेगा, इसका जो मोशन को है बच्चों वो Friction इसका मोशन को क्या करेगा, इसका मोशन को रोकने का कोशिश करेगा। तो देखिए यहाँ पे क्या देखे, हम देखे कि हमारा जो Friction फोर्स है वो, वो कैसा फोर्स है, ये एक ऐसा फोर्स है जो हमेशा क्या करता है, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर मोशन में है तो उसको रोकने का काम कौन करता है, तो ये हमारा Friction फोर्स करता है। चलिए बच्चों अब हम पढ़ लेते हैं कॉज ऑफ Friction. अब हम देख लेते कि हमारा जो Friction है वो कैसे प्रोड्यूस होता है। तो देखिए बच्चों हमारा जो Friction है, friction is caused by the interlocking of irregularities in the surface of two object which are in contact with each other. तो देखिए बच्चों मैं आपको एक एग्जांपल फिर से दे रहा हूँ। अगर आप अपने बॉल को, क्रिकेट बॉल को अगर आप ग्राउंड पे फेंकेगा तो वो थोड़ा देर बाद जाने के बाद क्या होगा, वो थोड़ा देर तक जो आपका बॉल है वो रन होगा, फिर वो कुछ दूर जाने के बाद आपका जो बॉल है वो रुक जाएगा। ये बॉल रुकता क्यों है, तो देखिए बच्चों हमारा जो ग्राउंड होता है उस ग्राउंड में इरेगुलरिटीज बोल होता है। इरेगुलरिटीज मतलब कि जो ऊबड़ खाबड़ जो सरफेस होता है हमारे ग्राउंड में, उसी के कारण तो हमारा बॉल रुकता है। तो उसी इरेगुलरिटीज के कारण जो बच्चों हमारा Friction है वो प्रोड्यूस होता है। तो चलिए मैं आपको एक और एग्जांपल की मदद से समझा देता हूँ। तो देखिए बच्चों, मान लीजिए ये हमारा क्या है, ये हमारा वुडन ब्लॉक है। क्या है, ये एक वुडन ब्लॉक है, वुडन ब्लॉक। और ये भी हमारा क्या है बच्चों, तो ये भी हमारा वुडन ब्लॉक है, एक वुडन ब्लॉक। तो देखिए बच्चों, मान लीजिए इस वुडन ब्लॉक को मैं ए नाम दे रहा हूँ और इस वुडन ब्लॉक को बी नाम दे रहा हूँ। तो देखिए बच्चों, अगर हम इस बॉक्स को पुल करेंगे तो देखिए पुल करना क्या हुआ, तो पुल करना बच्चों एक प्रकार का फोर्स हुआ। क्या हुआ, एक प्रकार का फोर्स हुआ। तो देखिए बच्चों, अगर हम इस बॉक्स को पुल करेंगे तो ये जो हम हमारा बॉक्स है वो वो कहाँ जाएगा, ये पुल हम जिस डायरेक्शन में इसको पुल कर रहे हैं उसी डायरेक्शन में ये जो हमारा बॉक्स है वो जाएगा। लेकिन हम हमारा जो Friction है कहाँ होगा, तो बच्चों इसके अपोजिट में हमारा फ्रिक्शन फोर्स काम करेगा, फ्रिक्शन फोर्स इसके अपोजिट में काम करेगा। तो देखिए बच्चों ये होता क्यों है, तो देखिए मान लीजिए ये हमारा इसी बॉक्स को मैं थोड़ा सा अच्छा करके बताता हूँ। तो देखिए बच्चों ये जो बॉक्स है इस बॉक्स में बच्चों इरेगुलरिटीज होते हैं। तो देखिए ये हमारा एक और बॉक्स हो गया और ये हमारा एक बॉक्स हो गया। तो देखिए बच्चों यहाँ पे आप गौर कीजिएगा तो इस बॉक्स में क्या रहता है, इस बॉक्स में बच्चों रफ सरफेस होता है, रफ सरफेस, रफ सरफेस। तो इसी रफ सरफेस के कारण क्या होता है, तो बच्चों इसी रफ सरफेस के कारण, इरेगुलरिटीज के कारण हमारा जो Friction है वो प्रोड्यूस हो पाता है। तो मैं एक और एग्जांपल आपको बता देता हूँ। तो देखिए तो देखिए बच्चों ये जो हमारा बॉक्स है तो इस बॉक्स को हम क्या करें, इस बॉक्स को मान लीजिए हम पुश कर रहे हैं, और तो अगर हम पुश कर रहे हैं तो हमारा Friction किस डायरेक्शन में काम करेगा, तो Friction इसके अपोजिट में काम करेगा, Friction इसके अपोजिट में काम करेगा। तो देखिए जब आप पुश करते हैं किसी भी बॉक्स को, को तो क्या होता है, आपको बहुत सारा फोर्स अप्लाइड करना पड़ता है। क्यों, तो देखिए बच्चों ये जो हमारा बॉक्स है ये बॉक्स में होता क्या है, तो देखिए ये जो बॉक्स है तो ये बॉक्स एक दूसरे के कांटेक्ट में है और ये एक दूसरे के कांटेक्ट में होने के कारण क्या होता है, ये जो बॉक्स है उसमें इरेगुलरिटीज रहते हैं, यानी कि ऊबर खाबर कुछ सरफेस रहते हैं, आपको दिखाई नहीं देगा लेकिन इसमें होते हैं, माइक्रोस्कोपिक इरेगुलरिटीज होते हैं। ये क्या हो, हो जाते हैं, तो ये जो इरेगुलरिटीज है बच्चों वो, वो क्या होता है, वो इंटरलॉक हो जाते हैं। क्या होता है, इंटरलॉक होने के कारण हमें बहुत ज़्यादा उस पर फोर्स अप्लाइड करना रहता पड़ता है किसी भी बॉक्स को मूव कराने के लिए। तो हमारा जो तो बच्चों हमारा जो ये जो Friction है वो कैसे प्रोड्यूस होता है, तो बच्चों वो हमारा इरेगुलरिटीज के कारण प्रोड्यूस होता है। तो चलिए अब हम अगला देख लेते पॉइंट हमारा। तो देखिए अगला पॉइंट है बच्चों हमारा, the force of friction is greater if the rough surface are involve. तो देखिए बच्चों मैं आपको बता दूं कि अगर मान लीजिए किसी भी ऑब्जेक्ट में अगर ज़्यादा इरेगुलरिटीज है, तो देखिए मान लीजिए ये मेरा एक ऑब्जेक्ट है, अगर मान लीजिए इसमें बहुत ज़्यादा इरेगुलरिटीज है और मान लीजिए ये एक ऑब्जेक्ट है, ये हम मैं दे देता हूँ ऑब्जेक्ट ए, और मान लीजिए ये एक ऑब्जेक्ट है, तो इसमें मान लीजिए हमारा जो इरेगुलरिटीज है वो न के बराबर है, ये क्या हो गया हमारा ऑब्जेक्ट बी। तो अब मैं आपको बोलूं कि इसको तो आपको मूव कराना है, इसको आपको क्या करना है, पुश करना है, और इसको आपको पुश करना है, तो आप जल्दी किसको पुश कर पाइएगा? तो ऑफ कोर्स बच्चों आप ये जो है हमारा, ये जो हमारा ऑब्जेक्ट बी है, इसको आप जल्दी मूव कर पाइएगा। क्यों? ये तो देखिए बच्चों इसका जो सरफेस है क्या है, इसका जो सरफेस है वो रफ सरफेस है, और इसका जो सरफेस है बच्चों क्या है, इसका जो सरफेस है वो स्मूथ सरफेस है। क्या है, स्मूथ सरफेस। और रफ सरफेस के कारण क्या होगा, रफ सरफेस अगर ज़्यादा है तो मोर Friction, मोर Friction होगा, और वहीं पे अगर बच्चों स्मूथ है तो क्या होगा, लेस Friction होगा। तो यही था। अगला पॉइंट देखते हैं। अब हमारा अगला पॉइंट है बच्चों, the spring balance is a device used to measure force acting on a object. तो देखिए बच्चों स्प्रिंग बैलेंस क्या होता है, तो ये एक बच्चों साइंटिफिक डिवाइस होता है जिसका हम यूज करते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट पे कितना फोर्स लग रहा है उसको क्या करते हैं, मेजर करने के लिए। और साथ ही साथ बच्चों ये जो स्प्रिंग बैलेंस है इसको हम किसी भी ऑब्जेक्ट का वेट मेजर करने के लिए भी यूज करते हैं। अब हम देख लेते हैं फैक्टर अफेक्टिंग Friction. तो देखिए बच्चों अब हम देख लेते हैं कि ये जो हमारा Friction है वो किन किन फैक्टर पे काम करता है, किन किन फैक्टर पे वो जो हमारा Friction है वो वर्क करता है। तो देखिए बच्चों पहला है हमारा the nature of two surface, smoothness और रफनेस। तो देखिए बच्चों मैं आपको बता देता हूँ फिर से ये चीज़। तो देखिए बच्चों मान लीजिए ये हमारा एक ऑब्जेक्ट है और इस ऑब्जेक्ट में बहुत बड़ा बड़ा इरेगुलरिटीज है, यानी कि इसका जो सरफेस है रफ है। वहीं पे मान लीजिए ये हमारा एक ऑब्जेक्ट है और इसमें बस थोड़ा सा इरेगुलरिटीज है। तो ये हमारा ऑब्जेक्ट ए हो गया और ये हमारा ऑब्जेक्ट बी हो गया। तो चलिए अब मैं आपको बोलूँ कि आपको इस ऑब्जेक्ट को भी पुश करना है, इस ऑब्जेक्ट को आपको क्या करना है, पुल करना है, आपको खींचना है, और इस ऑब्जेक्ट को भी आपको खींचना है। और ये जो भी ऑब्जेक्ट है बच्चों वो हमारा ग्राउंड पे है। तो मैं आपसे पूछूं तो आप इन दोनों में से किस ऑब्जेक्ट को जल्दी आप पुल कर पाइएगा, यानी कि खींच पाइएगा। तो देखिए बच्चों ऑफ कोर्स आप ये जो हमारा बी वाला ऑब्जेक्ट है इसको आप खींच पाइएगा। क्यों? तो देखिए इसका जो सरफेस है बच्चों क्या है, इसका जो सरफेस है वो स्मूथ सरफेस है। क्या है, इसका जो सरफेस स्मूथ, यानी कि इस, इसका जो सरफेस है वो रफ नहीं है। और स्मूथ सरफेस के कारण क्या होगा, स्मूथ सरफेस के कारण इसका जो इरेगुलरिटीज है वो बहुत ही कम इंटरलॉक होंगे, और इंटरलॉक कम होंगे तो इसमें क्या क्या होगा, तो बच्चों इसमें लेस Friction होगा, यानी कि Friction बहुत ही कम प्रोड्यूस हो पाएगा।
और देखिए बच्चों ये जो हमारा बी आप दे सॉरी आप ये जो ऑब्जेक्ट ए देख रहे हैं तो इसमें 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 क्या है बच्चों, तो इसमें रफनेस बहुत ज़्यादा है। क्या इसमें रफनेस बहुत है, और रफनेस बहुत होने का, का कारण क्या है, तो इसमें बच्चों हमारा जो Friction है वो मोर Friction होगा। मोर Friction क्यों होगा, तो देखिए ये जो इरेगुलरिटीज आप देख रहे हैं वो ग्राउंड के इरेगुलरिटीज के कारण क्या होगा, वो उससे इंटरलॉक हो जाएंगे, और इंटरलॉक होने के कारण आपको जो ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है उसको खींचने में बहुत ज़्यादा समय सॉरी बहुत ज़्यादा आपको फोर्स लगाना पड़ेगा। तो देखिए बच्चों अब अगला है हमारा बच्चों the force with which two object is press together. तो देखिए बच्चों मैं ये आपको यहाँ पे समझा देता हूँ। तो देखिए बच्चों सॉरी मैं पेन चेंज कर रहा हूँ। तो देखिए मान लीजिए ये हमारा एक ऑब्जेक्ट है, ये एक मेरा ऑब्जेक्ट है। तो देखिए बच्चों ये हमारा ऑब्जेक्ट ए है। तो देखिए बच्चों अगर मैं आपको बोलूँ कि आपको इस बॉक्स को क्या करना है, तो आपको इस बॉक्स को पुश करना है, यानी कि आपको खींचना है। तो क्या होगा, तो आपको इस ऑब्जेक्ट को खींचने सॉरी पुश करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको बहुत सारा फोर्स लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या हो, हो रहा है, मतलब कि आपको किसी भी ऑब्जेक्ट का Friction को ओवर ओवरकम करने के लिए आपको क्या करना पड़ रहा है, आपको बहुत सारा फो, फोर्स अप्लाइड करना पड़ रहा है। वहीं पे अगर मैं एक और बच्चा आपको साथ दे दूं और एक और बच्चा मैं आपको बोलूं कि तुम तीनों मिलके इस ऑब्जेक्ट को पुश करो, तो आप इसको जल्दी कर पाइएगा। क्यों, तो देखिए बच्चों ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है इसमें भी इरेगुलरिटीज होंगे, इसका जो सरफेस होगा वो रफ सरफेस होगा। तो ये क्या होगा, मतलब कि अगर आप इसको पुश करिएगा अकेले तो आपको ज़्यादा फोर्स अप्लाइड करना पड़ेगा, तो आपको ज़्यादा फील होगा इसका Friction. वहीं पे अगर मैं तीन बच्चा आपको दे दूँ, दो बच्चा और, तो आप इसको क्या क्या कर पाइएगा, तो आप इसको बहुत ही आसानी से पुश कर पाएगा। क्यों, क्योंकि आप यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे Friction के फोर्स को ओवरकम करने के लिए, उसको कम करने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग तीन बच्चा उस इस ऑब्जेक्ट को क्या कर रहे हैं, पुश कर रहे हैं। इसी के कारण हमको जो फोर्स है वो बहुत ही कम महसूस होता है। तो चलिए हम पढ़ लेते हैं type of Friction. तो देखिए बच्चों हम हमारा जो Friction है वो है वो तीन टाइप का होता है। तो पहला टाइप है बच्चों हमारा स्टैटिक Friction, दूसरा है हमारा स्लाइडिंग Friction और तीसरा है बच्चों हमारा रोलिंग Friction. तो देखिए बच्चों आपका जो ये आप नाम देख के ही आप बता सकते हैं कि ये किस टाइप का Friction होगा। तो चलिए बच्चों अब मैं बता देता हूँ कि सबसे पहला है हमारा स्टैटिक Friction क्या होता है। तो देखिए बच्चों मैं आपको पहले बता देता हूँ कि स्टैटिक्स मतलब क्या होता है। तो देखिए कोई भी ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट में है या स्टेशनरी ऑब्जेक्ट है जो मूव नहीं कर रहा है तो उसी को हम स्टैटिक्स बोलते हैं। तो देखिए बच्चों ये कैसा Friction हुआ, तो ये ऐसा Friction है जो कोई भी ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो उस पर अप्लाइड होता है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि ये होता क्या है। तो देखिए इसके लिए मैं पेन चेंज कर लेता हूँ। तो देखिए बच्चों the maximum frictional force between any two object when one object just tends to move और slip over the surface of another is called static friction. तो देखिए बच्चों मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में बताता हूँ कि क्या होता है। तो देखिए बच्चों मान लीजिए ये हमारा जो है ये हमारा ग्राउंड है, और ये हमारा एक ऑब्जेक्ट है बच्चों, क्या है, ये एक ऑब्जेक्ट है। ये ऑब्जेक्ट आप इसको वुडन ब्लॉक ही ले लीजिए, वुडन ब्लॉक। तो देखो बच्चों, ये क्या है, एक वुडन ब्लॉक है। तो देखिए ये जो ऑब्जेक्ट है बच्चों वो हमारा किसमें है, तो ये हमारा रेस्ट में है। तो देखो बच्चों ये जो ऑब्जेक्ट हमारा रेस्ट में है, अगर हम इसको क्या करेंगे, अगर हम इसको खींचेंगे तो हमको बहुत सारा फोर्स अप्लाइड करना पड़ेगा। बहुत सारा फोर्स अप्लाइड क्यों करना पड़ेगा, तो देखिए बच्चों ये जो ऑब्जेक्ट है, हम ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो है किसमें, तो वो हमारा रेस्ट में है, यानी कि ये जो ऑब्जेक्ट है हमारा वो स्टेशनरी ऑब्जेक्ट है, यानी कि ये मूव नहीं कर रहा है। तो देखो बच्चों ये जो ऑब्जेक्ट है वो किससे कनेक्टेड है, तो ये हमारा ग्राउंड से कनेक्टेड है, किससे, ग्राउंड से कनेक्टेड है। तो बच्चों इसमें जो इरेगुलरिटीज होंगे यानी कि रफनेस होंगे, वो ग्राउंड के रफनेस से क्या हो, हो जाएंगे, ये ग्राउंड के रफनेसों से ये इंटरलॉक हो जाएंगे, इंटरलॉक हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, इंटरलॉक, इंटरलॉक। तो देखो बच्चों ये जो हमारा जो वुडन ब्लॉक है वो ग्राउंड का इरेगुलरिटीज दोनों क्या हुआ, वो इंटरलॉक हो गया। तो इसी इरेगुलरिटीज को, इंटरलॉक को तोड़ने के लिए हमको ज़्यादा फोर्स अप्लाइड करना पड़ता है। तो इसी फ्रिक्शनल फोर्स को हम क्या बोलते हैं, तो इसी को हम बच्चों बोलते हैं क्या, स्टैटिक्स फ्रिक्शनल फोर्स। यानी कि स्टैटिक्स फ्रिक्शनल फोर्स कैसा हुआ, तो किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर हम जस्ट मूव कराने वाले होते हैं, रेस्ट से उसको हम मोशन में लाने वाले होते हैं, और उसी मोशन को लाने के लिए जिस फोर्स को हम अप्लाइड करते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम क्या बोलते हैं बच्चों, तो इसको हम स्टैटिक्स फ्रिक्शनल फोर्स बोलते हैं। तो चलिए मैं आपको एक day to day life example बता देता हूँ। तो देखो बच्चों ये हमारा क्या है, तो आप देख सकते हैं ये जो हमारा साइकिल है। तो देखो बच्चों अग-, अगर आप साइकिल नहीं चलाइएगा, अगर आपका साइकिल रुका हुआ है और आप उसको पहला बार जस्ट चलाने का कोशिश कीजिएगा तो आपका क्या होगा, आपको बहुत सारा फोर्स, मोर फोर्स अप्लाइड करना पड़ेगा। क्यों, तो देखो बच्चों ये जो हमारा साइकिल है वो किस में रहता है, तो वो हमारा रेस्ट में रहता है। रेस्ट में रहने के कारण इ-, इसका जो चक्का है, यानी कि इसका जो टायर है और ये जो हमारा ग्राउंड है, इसके इरेगुलरिटीज क्या हो रहे हैं, ये इंटरलॉक हो जाते हैं। तो इसी इंटरलॉक इरेगुलरिटीज को तोड़ने के लिए हम बहुत सारे फोर्स को अप्लाइड करते हैं, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, उसी को हम स्टैटिक्स Friction. चलिए बच्चों अब हम देख लेते हैं कि हमारा जो ये स्लाइडिंग Friction है वो क्या होता है। तो देखिए बच्चों हमारा जो स्लाइडिंग Friction है वो क्या होता है वो मैं बता देता हूँ। तो देखिए the frictional force present when one object move slowly over the surface of another object is known as sliding friction. तो देखिए बच्चों स्लाइडिंग मतलब क्या होता है, तो स्लाइडिंग मतलब होता है किसी भी ऑब्जेक्ट पे खिसकना, यानी कि स्लाइड करना। तो उसी को हम क्या बोलते हैं, तो उसको बच्चों हम बोलते हैं स्लाइडिंग। तो स्लाइडिंग Friction हो क्या रहा है, तो देखिए कोई भी अगर ऑब्जेक्ट एक दूसरे ऑब्जेक्ट पे मूव कर रहा है तो यानी कि स्लाइड कर रहा है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, तो उसी को हम स्लाइडिंग Friction बोलते हैं। तो देखिए बच्चों यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल बता देता हूँ। तो देखिए बच्चों ये हमारा क्या है, तो ये मैं आपको बता देता हूँ कि ये हमारा एक ब्लॉक है, वुडन ब्लॉक। मैं वुडन ब्लॉक का ही हर बार एग्जांपल लूंगा। तो देखिए ये, ये हमारा क्या है, ये हमारा वुडन ब्लॉक है। तो ये जो हमारा वुडन ब्लॉक है बच्चों वो मोशन में क्या है, ये रेस्ट में नहीं है, ये आपको रेस्ट में नहीं है। ये क्या कर रहा है, ये स्लाइड कर रहा है ग्राउंड पे, सॉरी ये हमारा हो गया ग्राउंड, तो ये क्या कर रहा है, ये हमारा स्लाइड कर रहा है, स्लाइड कर रहा है, यानी कि ये जो है ये मोशन में है, ये आपको रेस्ट नहीं समझना है, ये आपको मोशन में है। तो देखो बच्चों, हम इस ऑब्जेक्ट को क्या कर रहे हैं, इस ऑब्जेक्ट को हम बच्चों पुल कर रहे हैं, यानी कि खींच रहे हैं। तो इसी के कारण ये जो हमारा वुडन ब्लॉक है वो किसमें, तो ये बच्चों हमारा वुडन ब्लॉक है वो मोशन में। तो देखो बच्चों, अगर मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट अगर मोशन में है तो उसको पुल करने के लिए हमको बहुत ही कम फोर्स अप्लाइड करना पड़ता है। क्यों? तो देखिए बच्चों, मैं आपको बता दूं कि जब ये रेस्ट में था तो इसका जो, इसका और जो ग्राउंड का सरफेस था वो, वो दोनों का इरेगुलरिटीज क्या हो, हो गए थे, तो वो दोनों का इरेगुलरिटीज थे जो बच्चों वो इंटरलॉक हो गए थे। तो इन, इंटरलॉक जो है उस, उसका टूट गया, और उस टूटने वाली प्रोसेस को हम क्या बोलते थे बच्चों, उसको हम स्टैटिक्स फ्रिक्शनल फोर्स बोलते थे। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो मोशन में है, यानी कि ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है मोशन में है, तो यहाँ पे मोशन में अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो इसको बहुत ही कम फ्रिक्शनल फोर्स अप्लाइड होता है इस ऑब्जेक्ट पे। तो इसी को हम बच्चों क्या बोलते हैं, तो इसको हम बोलते हैं बच्चों स्लाइडिंग फ्रिक्शनल फोर्स। तो देखिए, मैं आप साइकिल को स्टार्ट करते हैं, शुरू में आप जब उसको चलाने का कोशिश करते हैं तो क्या होता है, आपको बहुत ही ज़्यादा फोर्स अप्लाइड करना पड़ता है। लेकिन जब ये आपका साइकिल जो मोशन में आ जाता है, जब ये साइकिल आपका मोशन में आ जाता है तो आपको क्या करना पड़ता है, आपको महसूस होगा कि आपको उस साइकिल पे कम फोर्स लगाना पड़ रहा है। तो ये क्यों होता है, तो देखिए बच्चों, इस पे जो है हमारा वो स्लाइडिंग फ्रिक्शनल फोर्स लगता है, यानी कि ये जो हम हमारा साइकिल है वो क्या हुआ है, तो ये हमारा रेस्ट से कहाँ चला आ गया, तो ये बच्चों हमारा रेस्ट से मोशन में आ गया है। तो इसी के कारण हमको महसूस होता है कि हम इस साइकिल पे फोर्स बहुत ही कम लगा रहे हैं। तो चलिए बच्चों, अब हम पढ़ लेते हैं हमारा रोलिंग Friction क्या होता है। तो देखिए, रोलिंग Friction जो है बच्चों वो हमारा स्टैटिक Friction और स्लाइडिंग Friction दोनों से अलग है। तो देखिए, when an object like wheel roll over the surface of another object the resistance to it motion is called rolling friction. तो देखिए बच्चों, मैं आपको बता देता हूँ कि रोलिंग Friction क्या होता है। तो देखिए, मान लीजिए बच्चों ये हमारा एक ऑब्जेक्ट है और इसको हम व्हील पे चला रहे हैं, व्हील यानी कि इसको हम चक्का पे चला रहे हैं, और ये हमारा ग्राउंड है, ये हमारा ग्राउंड है। तो ये जो हमारा व्हील है बच्चों, ये क्या है, ये रोल करेगा। ये जो हमारा व्हील है वो क्या करेगा, रोल करेगा। और इस व्हील को जो रोकने के लिए जो फोर्स को लगाया जाता है उसी को हम क्या बोलते हैं, तो इसको बच्चों हम बोलते हैं रोलिंग Friction. क्या बोलते हैं, रोलिंग Friction. बहुत ही इजी टॉपिक है ये। तो देखो बच्चों, इस, इसको हम क्या बोलते हैं, तो इसको हम बच्चों बोलते हैं रोलिंग Friction. क्या बोलते हैं इसको, रोलिंग Friction. तो चलिए बच्चों, अब हम देख लेते हैं कि अगला पॉइंट क्या है। तो देखिए, रोलिंग Friction रिड्यूस Friction. तो देखिए बच्चों, ये जो हमारा रोलिंग Friction है इसका यूज हम कहाँ करते हैं, तो इसका यूज हम बच्चों Friction को ओवरकम करने के लिए करते हैं। तो देखिए, मैं यहाँ पे एक और चीज़ आपको बता देता हूँ। तो देखिए बच्चों, हम, हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा स्टैटिक्स Friction भी पढ़ा, स्टैटिक Friction. फिर हमने क्या पढ़ा बच्चों, हमने पढ़ा स्लाइडिंग Friction. क्या पढ़ा हम, हमने बच्चों पढ़ा स्लाइडिंग Friction, स्लाइडिंग Friction.
और फिर हमने पढ़ा रोलिंग Friction, रोलिंग Friction. देखिए बच्चों हमने यहाँ पे क्या देखा, हमने देखा कि हमारा जो ये जो स्टैटिक Friction है ये किस पे लग रहा था, कोई भी अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो उस पे लग रहा था, ये कोई भी ऑब्जेक्ट अगर मोशन में है उस पे लग रहा था, और ये रोलिंग Friction अगर कोई भी ऑब्जेक्ट रोल कर रहा है उस पे लग रहा है। तो देखिए बच्चों यहाँ पे सबसे ज़्यादा हमारा फ्रिक्शनल फोर्स कहाँ लगता है, तो इस पे हमारा सबसे ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स लगता है, सबसे ज़्यादा friction, more frictional force, friction force इस पे क्यों लगता है बच्चों, तो देखिए कोई भी अगर अगर हमारा ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो उसका जो सरफेस है और उस ऑब्जेक्ट का सरफेस है वो इंटरलॉक है, तो उसको तोड़ने के लिए बहुत सारा फोर्स अप्लाई करना पड़ता है। तो सबसे ज़्यादा हम हमारा फोर्स किसमें लगता है, तो हमारा स्टैटिक Friction में लगता है। और उसके बाद हमारा किसमें लगता है बच्चों, स्लाइडिंग Friction में। स्लाइडिंग Friction में क्यों लगता है, तो हमारा जो बच्चों स्टैटिक Friction है वो इंटरलॉकिंग को तोड़ चुका है, उसके बाद हमारा ऑब्जेक्ट मोशन में आ चुका है, तो मोशन में हमको बहुत ही कम फोर्स अप्लाइड करना पड़ता है। और यहीं पे जो रोलिंग Friction है बच्चों, ये क्या है, इस इसमें जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो हो क्या रहा है, हमारा ऑब्जेक्ट के साथ वो रोल कर रहा है, तो सबसे कम हमारा इस इसमें जो हमारा होता है बच्चों वो सबसे कम Friction फोर्स लगता है, सबसे कम Friction फोर्स लगता है। ये बच्चों आपको याद रखना है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वी वी आई मैं लिख दिया हूँ और मैं समझा दिया हूँ। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं। तो चलिए बच्चों अब हम देख लेते हैं एडवांटेज ऑफ Friction. तो देखो बच्चों हमारा जो Friction फोर्स है वो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक भी होता है, यानी कि वो हेल्पफुल भी होता है और साथ ही साथ वो हार्मफुल भी होता है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं हमारा जो फ्रिक्शनल फोर्स है उसका एडवांटेजेस क्या है। तो देखिए बच्चों friction friction enable us to walk without slipping. तो देखिए बच्चों हम जो चल पाते हैं वो बच्चों हम Friction फोर्स के ही कारण चल पाते हैं। अब ऐसा क्यों होता है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए we are able to walk on ground because friction force between the sole of our shoes and ground prevent us from slipping over the ground. तो देखो बच्चों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप क्या है, यहाँ पे आप चल पा रहे हैं, यानी कि आप मोशन में हैं, तो ये आप क्यों हो, हो पा रहा है। तो देखो बच्चों ये जो हमारा ग्राउंड है वो हम पे क्या लगा रहा है, तो ग्राउंड हम पे बच्चों Friction फोर्स लगा रहा है, Friction फोर्स लगा रहा है, जिसके कारण हम चल पाते हैं। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए बच्चों अगर आप केला के छिलका पे अगर पैर अगर आप रखिएगा तो क्या होगा, आप पिछल जाइएगा। यहाँ पे आप इस इमेज में देख सकते हैं एक बच्चा जो है वो केला के छिलका पे क्या रखा, वो पैर रखा, तो ये पिछल गया। क्यों, तो देखिए बच्चों केला का जो छिलका रहता है वो हमारा बहुत ही ज़्यादा स्मूथ सरफेस रहता है, वो स्मूथ सरफेस रहता है, जिसके कारण हमारा पैर वहाँ पे पड़ता है तो क्या होता है, हम लोग पिछल जाते हैं। वहीं पे जो हम हमारा ग्राउंड रहता है बच्चों उसमें क्या रहता है, उसमें रफनेस रहता है। रफनेस के कारण वहाँ पे क्या प्रोड्यूस होता है, तो रफनेस के कारण हमारा Friction फोर्स प्रोड्यूस होता है, और उसी Friction फोर्स के कारण बच्चों हम क्या करते हैं, हम चल पाते हैं। तो देखिए walking on slippery ground is difficult because of less friction. तो देखिए बच्चों मैंने आपको बताया था कि हमारा जो सरफेस होता है वो रफ सरफेस होता है और एक होता है हमारा स्मूथ सरफेस, स्मूथ सरफेस। तो देखो बच्चों रफ सरफेस पे क्या होगा, रफ सरफेस पे हमारा मोर Friction होगा, क्या होगा, मोर Friction, और वहीं पे स्मूथ सरफेस पे लेस Friction होगा, लेस Friction. तो देखो बच्चों हमारा जो केला का छिलका क्या है, उसका जो सरफेस है वो स्मूथ सरफेस है, वहीं पे जो हमारा ग्राउंड का सरफेस है वो क्या है, वो हमारा रफ सरफेस है और उसी रफ सरफेस पे हम चल पाते हैं। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं। तो आगे है बच्चों हमारा, तो देखिए आगे है बच्चों हमारा friction enables a car to move on road. तो देखिए बच्चों, हम जो भी हमारा गाड़ी चल पाता है वो कैसे चल पाता है, तो वो बच्चों हमारा फ्रिक्शनल फोर्स के कारण ही चल पाता है। अब ये कैसे चलता है, तो देखिए बच्चों मान लीजिए ये हमारा कार क्या है, ये हमारा मोशन में है। तो देखिए मोशन में ये हमारा कार है, मोशन में ये हमारा कार, और इस मोशन को कौन अपोज करेगा, तो इस मोशन को बच्चों हमारा फ्रिक्शन फोर्स क्या करेगा, इसको अपोज करेगा, और इसी के कारण हम, हम हमारा जो कार है वो चल पाता है। अगर मान लीजिए बच्चों हमारा जो कार है, अगर मैं उसको अगर स्मूथ सरफेस दे दूं, अगर स्मूथ सरफेस दे दूं तो हमारा कार नहीं चल पाएगा। वो ये जो हम ये जो हमारा रोड का जो रफनेस होता है, रोड का रफनेस के कारण ही ये जो हमारा कार है वो चल पाता है। तो देखिए मैं आपको एक और एग्जांपल आप, आपको दे देता हूँ। तो चलिए बच्चों, अगर आप कभी बारिश के मौसम में अगर आप साइकिल चलाने का कोशिश किए होंगे तो आपका साइकिल का जो टायर है वो पिछलता है। क्यों पिछलता है? तो देखिए बच्चों, ये इसीलिए पिछलता है क्योंकि जो हमारा जो ग्राउंड का सरफेस होता है वो, वो क्या हो, हो जाता है, तो हमारा ग्राउंड का सरफेस वो वाटर के कारण क्या हो जाता है, तो वो हमारा स्मूथ हो जाता है, और स्मूथ होने के कारण क्या होता है, वहाँ पे Friction कम हो जाता है, और Friction कम होने के कारण हम हमारा जो साइकिल है या कोई भी व्हीकल है वो पिछलने लगता है। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं। तो आगे है बच्चों हम हमारा friction enables us to apply brake and slow down और स्टॉप अ मूविंग व्हीकल्स। तो देखिए बच्चों, हम, हम किसी भी चीज़ को कैसे रोक पाते हैं, तो देखिए हम हमारा जो साइकिल है वो ब्रेक के कारण रोक पाता है। अगर कोई भी जो हमारा गाड़ी है बच्चों, हम ब्रेक अप्लाई करते हैं तभी हम हमारा जो भी व्हीकल्स मूव हो रहा है मोशन में वो रुक जाता है। ये क्यों हो, होता है? तो बच्चों ये भी हमारा फ्रिक्शन फोर्स के कारण ही होता है। तो देखिए यहाँ पे देख सकते हैं, मान लीजिए यहाँ पे एक हमारा साइकिल का व्हील है, ये व्हील है। देखो बच्चों, अगर हम ब्रेक मारेंगे तो क्या होगा, ये जो व्हील है हमारा वो साइकिल का चक्का को क्या करेगा, ये एक तरह से पकड़ लेगा, और पकड़ लेगा तो क्या हो-, होगा, तो ये पकड़ लेगा तो बच्चों ये जो साइकिल का चक्का है और ये जो ब्रेक का जो ये पार्ट देख रहे हैं, ये वाला पार्ट दे रहे हैं, तो ये क्या होगा, तो ये दोनों बच्चों हमारा इंटरलॉक होगा, इंटरलॉक हो जाएगा। इंटरलॉक के कारण हमारा जो भी हमारा व्हीकल्स है वो क्या होता है, उस वो मोशन से किसमें आ जाता है, वो बच्चों मोशन से हमारा स्लो होने लगता है। तो जो भी हमारा ब्रेक अप्लाई होता है वो किसके प्रिंसिपल पे होता है, तो वो बच्चों हमारा Friction के कारण ही अप्लाई होता है। तो अगला है बच्चों हमारा friction enable us to write and draw on paper. तो देखिए बच्चों, हम जो भी चीज़ लिख पाते हैं या जो भी हम किसी भी चीज़ को अगर हम ड्रॉ कर पाते हैं तो वो बच्चों हम फ्रिक्शन फोर्स के ही कारण कर पाते हैं। तो देखिए we are able to write and draw anything on paper because of the friction between the tips of pencil and paper. तो देखिए बच्चों, जो भी चीज़ हम लिख पाते हैं और जो भी चीज़ अगर हम ड्रॉ कर पाते हैं तो वो हम किसके कारण कर पाते हैं, तो वो बच्चों हम फ्रिक्शन फोर्स के कारण ही कर पाते हैं। तो देखिए बच्चों, हमारा जो पेंसिल का जो टिप रहता है या पेन का टिप रहता है और, और पेपर पे जो रफनेस रहता है उसी के कारण हम लिख पाते हैं। तो चलिए बच्चों, अगर मैं आपको बोलूँ कि आपको किसी भी कांच पे लिखना है, कोई भी शीशा पे लिखना है, तो आप नहीं लिख पाएगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो बच्चों सरफेस रहता है, कोई भी अगर मिरर हो गया हमारा मिरर या ग्लास हो गया, अगर मैं उसका सरफेस कैसा लगता है, तो उसका जो सरफेस रहता है बच्चों बहुत ही ज़्यादा स्मूथ रहता है, वहाँ पे आपका पेंसिल चल ही नहीं पाएगा, वहाँ पे आपका पेन चल नहीं पाएगा। क्यों? क्योंकि स्मूथनेस ज़्यादा है और स्मूथनेस ज़्यादा रहने के कारण Friction वहाँ पे कम होता है। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं। आगे है बच्चों हमारा Friction enable us to light a match stick. तो देखिए बच्चों मैच स्टिक होता क्या है, तो देखिए बच्चों मैच स्टिक का मतलब हुआ माचिस। तो देखिए आग, आग जलाने के लिए हम मैच स्टिक का यूज करते हैं और मैच स्टिक किस प्रिंसिपल के पे काम करता है, तो वो बच्चों हमारा Friction प्रिंसिपल पे काम करता है। तो देखिए मैच स्टिक हम कैसे जलाते हैं, तो, तो देखिए बच्चों जो भी हमारा मैच स्टिक रहता है हम उसको क्या करते हैं, हम उसको रब करते हैं यानी कि रगड़ते हैं, और उसी रगड़ने के कारण क्या उत्पन्न होता है, तो जब हम उसको रगड़ते हैं बच्चों तो हमारा Friction प्रोड्यूस होता है, और Friction प्रोड्यूस होने के कारण उसका जो सरफेस है वो हीट होता है, और हीट करने के कारण हमारा जो मैच स्टिक है वो लाइट प्रोवाइड करता है। तो चलिए अब हम आगे देखें। तो चलिए बच्चों अब हम देख लेते हैं डिसएडवांटेज ऑफ Friction. तो देखो बच्चों मैंने आपको बताया था कि जो भी हमारा फ्रिक्शनल फोर्स होता है उसका कुछ ना कुछ डिसएडवांटेज भी होता है, कुछ ना कुछ उसका एडवांटेज भी होता है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि ये जो हमारा फ्रिक्शनल फोर्स है उसका डिसएडवांटेज क्या है। तो देखो तो बच्चों हम हमारा पहला है Friction wears away the sole of our shoes. तो देखिए बच्चों वियर्स अवे का मतलब मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए वियर्स अवे का मतलब होता है बच्चों डिसअपियर, या आप इसको वैनिश भी लिख सकते हैं या डिसअपियर भी लिख सकते हैं या आप इसको इरेज भी लिख सकते हैं, दोनों मतलब की बात सेम है। तो देखिए बच्चों Friction wear away the sole of our shoes. तो देखिए बच्चों Friction फोर्स के कारण हमारा जो शूज का जो सोल है वो क्या होता है, उसका जो सोल है बच्चों वो खत्म होने लगता है, यानी कि जो भी हमारा सोल है वो क्या होने लगता है, वो डिसअपियर होने लगता है, यानी कि वो पूरी तरह से घिस जाता है, और घिस जाने के कारण हमारा जो शूज का सोल है वो कैसा हो, हो जाता है, वो प्लेन सरफेस बन जाता है। तो ये बच्चों क्यों होता है, तो देखिए ये Friction फोर्स के कारण ही होता है। अब कैसे होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए बच्चों हम शूज पहन के चाहे कहाँ चलते हैं, तो वो बच्चों हम रोड पे चलते हैं, और रोड पे क्या, क्या रहता है, तो रोड पे बच्चों रफनेस रहता है, और उस रफनेस से टकराने के बाद हमारा जो शूज का सोल है वो क्या हो जाता है, तो वो खत्म हो जाता है। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं। The tyre of vehicles, the tyres of vehicles wear out gradually due to the Friction. तो देखो बच्चों जो भी हम, जो भी हमारा व्हीकल्स रहता है उस, उसका जो टायर होता है वो धीरे धीरे क्या होता है, वो धीरे धीरे खत्म होने हो जाता है। खत्म हो जाने का मतलब वो, उसका जो टायर हो, होता है बच्चों, ये देखिए ये इमेज वन है और इमेज टू, यानी कि ये इमेज वन से ये इमेज टू में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि उसका जो टायर का जो भी ग्रिप है वो क्या होता है, ग्रिप उसका घिस जाने के कारण इसका जो सरफेस है टायर का वो स्मूथ हो जाता है, स्मूथ हो जाता है। और ये स्मूथ क्यों होता है बच्चों, तो ये हमारा Friction के कारण ही हो पाता है। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं।
तो आगे है बच्चों हमारा friction wear out the rubbing machine part. तो देखो बच्चों हमारा जो कुछ कुछ मशीन का जो भी पार्ट होता है वो Friction फोर्स के कारण क्या होता है, तो वो खत्म हो, हो जाता है। तो जब तो चलिए आगे है बच्चों हमारा friction wear out the brake pads of vehicles gradually. तो देखो बच्चों ये जो आप देख रहे हैं, ये जो आप दो देख रहे हैं, ये जो भी दो चीज़ है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, तो इसको बच्चों हम बोलते हैं ब्रेक पैड। तो देखो बच्चों जब भी हम साइकिल में ब्रेक लगाते हैं तो क्या होता है, ये जो हम, ये जो हमारा ब्रेक पैड है वो होता क्या है, ये जो बच्चों है वो घिसाता है, यानी कि रब होता है। और ये रब होने के कारण क्या हो जाता है बच्चों, तो ये हमारा वियर्स आउट हो जाता है, यानी कि ये इरेज होने लगता है, धीरे धीरे ये खत्म होने लगता है। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं। तो आगे है बच्चों हमारा, आगे है हमारा friction wear out step of stay staircase in building and foot over bridge. तो देखिए बच्चों यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आप बच्चों कोई भी पुराना बिल्डिंग पे गए होंगे, यानी कि अगर आप कोई पुराना हॉस्पिटल वगैरह गए होंगे, तो उस, उसका जो सीढ़ी है वो सीढ़ी क्या, क्या रहता है, उसका जो सीढ़ी आप बच्चों देखिएगा तो सीढ़ी जो है उसका वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगता है। क्यों ख़त्म होने लगता है, तो, तो देखिए बच्चों वो Friction फोर्स के कारण ही ख़त्म होने लगता है। अब कैसे ख़त्म होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए बच्चों हम सीढ़ी पे कैसे चलते हैं, तो हम सीढ़ी पे अपने पैर के कारण ही चढ़ पाते हैं। तो देखिए जब हमारा सीढ़ी और पैर दोनों जब मिलता है तो क्या होता है, तो Friction फोर्स वहाँ पे प्रोड्यूस होता है, और Friction फोर्स के कारण जो भी सीढ़ी है वो हमारे पैर से क्या होता है, वो घिसता है, और घिसने के कारण ये जो आप सीढ़ी का पार्ट देख रहे हैं वो धीरे धीरे खत्म होने लगता है। तो देखिए Friction प्रोड्यूस हीट बीच में डैमेज मशीन पार्ट। तो देखिए बच्चों जो भी हमारा मशीन पार्ट होता है वो किससे बना हुआ रहता है, तो वो आयरन मटेरियल या कोई कोई चीज़ से बना हुआ रहता है। तो देखिए बच्चों वो जो भी हमारा मशीन पार्ट होता है वो एक दूसरे से टकराते हैं, टकराने के कारण Friction प्रोड्यूस होता है, और Friction प्रोड्यूस के कारण क्या होता है, तो बच्चों वो हमारा हीट प्रोड्यूस होता है। हीट के साथ साथ बच्चों लाइट भी प्रोड्यूस होता है, और जिसके कारण हमारे मशीन में आग भी लग सकता है और हम हमारा जो भी मशीन का पार्ट है वो डैमेज भी हो सकता है।
बच्चों अब हम देख लेते हैं मेथड ऑफ इंक्रीजिंग Friction. तो देखिए बच्चों अब हम कैसे Friction इंक्रीज कर सकते हैं। तो देखिए बच्चों पहला पॉइंट है हमारा grooves are made in the sole of shoes to increase friction and prevent slipping. तो देखिए बच्चों ये ग्रुप्स होता क्या है, तो देखिए बच्चों यहाँ पे ये जो आप शूज देख रहे हैं और इस इसका जो एक निकला हुआ स्ट्रक्चर है, ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं और ये स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर, ये जो भी कील टाइप का स्ट्रक्चर है बच्चों, इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं बच्चों ग्रुप्स। और ये क्यों दिया जाता है, तो ये इसीलिए दिया जाता है क्योंकि जो भी हमारा ग्राउंड सरफेस है उसको ये जो ग्रूव है वो अच्छी तरह से पकड़ पाए, यानी कि अच्छी तरह से पकड़ बना पाए, तो इसीलिए ये हमारा ग्रुप दिया हुआ रहता है। तो चलिए अगला पॉइंट है हम, हम हमारा बच्चों treads are made in the tyre of vehicles to increase friction and prevent skidding of vehicles on wet road. तो देखो बच्चों तो देखिए मैंने आपको बताया था कि जब भी बारिश होती है तो क्या होता है, जो भी हम, जो भी हमारा व्हीकल्स रहता है, कोई भी गाड़ी हो, उस, उसका जो बच्चों चक्का रहता है वो पिछलने लगता है। पिछलने क्यों लगता है? क्योंकि जो भी हमारा रोड का सरफेस है वो क्या होने, होने लगता है, रोड का जो सरफेस है वो बच्चों हमारा स्मूथ होने लगता है, और स्मूथ होने के कारण जो भी हमारा Friction है वो Friction क्या होता है बच्चों, तो Friction हमारा कम होने लगता है। इसी के कारण जो भी हमारे टायर के पार्ट हैं वो पिछलने लगते हैं। तो उसी के लिए बच्चों उसमें ट्रेड्स दिया जा, जाता है। तो ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं, दो सेकंड में पेन चेंज कर लेता हूँ। तो देखिए ये जो आप ऊपर, ऊपर खाबर जो ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं बच्चों, इसी को तो हम बोलते हैं ट्रेड। तो ये ग्रिप क्यों दिया जाता है? ये ग्रिप इसीलिए दी-, दिया जाता है क्योंकि ये जो हमारा चक्का है वो बारिश के दिन में, में भी जो भी हमारा ग्राउंड सरफेस है उसको अच्छी तरह से पकड़ पाए। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं।
नेक्स्ट है बच्चों, spike are provided in the shoes of players and athletes to increase friction and prevent slipping. तो देखिए बच्चों ये स्पाइक क्या होता है, तो देखिए बच्चों मैं आपको बता दूं कि ये जो स्पाइक हो गया हमारा और ग्रोव्स हो गया, इनमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंस है। तो देखिए बच्चों ये जो आप पार्ट देख रहे हैं, स्पाइक हमारा इससे थोड़ा सा ज़्यादा और पॉइंटेड रहता है। तो ये जो स्पाइक है बच्चों वो हमारा प्लेयर के शूज़ में दिया जाता है। जो भी हमारा फुटबॉल प्लेयर है उसके शूज़ में स्पाइक दिया हो, हुआ जाता है। तो क्यों? क्योंकि बच्चों ये जो है हमारा वो बहुत ही ज़्यादा Friction प्रोड्यूस कर सकते हैं, यानी कि जो भी हमारा जो भी प्लेयर का जो शूज़ है वो ग्राउंड को अच्छी तरह से पकड़ पाए। इसीलिए हम जो भी प्लेयर या एथलीट्स के जो शूज़ होते हैं उसमें आप देखिएगा कि बड़े-बड़े स्पाइक होते हैं। तो चलिए आगे है बच्चों हमारा gymnastic apply some coarse substance on their hand to increase friction for the better grip. तो देखिए बच्चों मैं आपको एक day to day life example बताता हूँ। तो देखिए बच्चों आप कभी कबड्डी खेले होंगे या आप कबड्डी कभी देखे होंगे तो आप क्या कहते हैं, आप कबड्डी खेलने से पहले हाथ में मिट्टी लगाते हैं। आप हाथ में मिट्टी क्यों लगाते हैं? आप मिट्टी इसलिए लगाते हैं क्योंकि बच्चों आप अपने हाथ का जो Friction है पकड़ को मजबूत बनाना चाहते हैं। तो बच्चों अब हम पढ़ लेते हैं मेथड ऑफ रिड्यूसिंग Friction. तो देखिए बच्चों अब हम देख लेते हैं कि हम जो Friction है उसको हम कैसे रिड्यूस कर सकते हैं। तो देखिए बच्चों पहला पॉइंट है बच्चों हमारा, friction can be reduced by making the surface smooth by polishing. तो देखिए बच्चों मैं आपको बताता हूँ कि Friction हमारा किस पे डिपेंड करता है। ये जो हमारा Friction है वो डायरेक्ट टू डायरेक्ट हमारा रफनेस पे डिपेंड करता है, रफनेस पे डिपेंड करता है। तो देखिए अगर मान लीजिए हमको Friction कम करना होगा तो हमको रफनेस भी कम करना पड़ेगा, और रफनेस हमारा कम कैसे होगा, तो कोई भी सरफेस को स्मूथ बना के हमारा रफनेस कम होगा। तो देखिए स्मूथ हम कैसे बनाएंगे, तो देखिए बच्चों हम उसको पॉलिशिंग कर देते हैं। क्या करते हैं, हम उसको पॉलिशिंग कर देते हैं। पॉलिशिंग करने के बाद हम कोई भी सरफेस को क्या कर पाते हैं, हम उसको स्मूथ कर पाते हैं। तो चलिए अब हम आगे देख लेते हैं। आगे है बच्चों हमारा friction can be reduced by applying lubricant like oil और ग्रीस टू the rubbing surface. तो देखो बच्चों ये लुब्रिकेंट ऑयल क्या होता है, तो देखिए मैं आपको बता दूं कि लुब्रिकेंट ऑयल एक ऐसा ऑयल हो, होता है वो किसी भी ऑब्जेक्ट के जो भी उस ऑब्जेक्ट के सरफेस पे रफनेस है उसको क्या करता है, वो उस सरफेस को रफनेस को हटा के उसको स्मूथ कर देता है। तो चलिए मैं आपको एक day to day life example बता देता हूँ। तो चलिए बच्चों अगर आप साइकिल यूज करते होंगे तो आप देखते होंगे कि ये जो आपका साइकिल का जो पार्ट है, चैन है, ये क्या हो जाता है, ये जो है बच्चों वो कुछ दिन में जंग लगने लगता है उस, उस, उसमें, और जंग लगने के कारण इसका जो सरफेस है वो रफ सरफेस हो जाता है। बहुत सारा साइकिल का जो चैन पे है वो बहुत ही ज़्यादा रफ हो जाता है, और रफ होने के कारण हम, हम क्या करते हैं उसको स्मूथ करने के लिए बच्चों ये जो आप इमेज देख रहे हैं इस ऑयल का हम यूज करते हैं, इस ऑयल का यूज करते हैं। हम इसको कहाँ पे रखते हैं, हम इसको साइकिल के चैन पे रखते हैं। और इसके बाद क्या होता है, हमारा जो साइकिल का चैन है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो जाता है और हमको साइकिल चलाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अगला है हमारा friction can be reduce by using wheel to move object. तो देखिए बच्चों मैं आपको बता देता हूँ कि अगर हमको किसी भी ऑब्जेक्ट को कहीं पे ले जाना है तो अगर हम उसमें व्हील लगा देंगे यानी कि चक्का लगा देंगे तो वो जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो बहुत ही आसानी से चला जाएगा। तो चलिए मैं आपको एक day to day life example दे, दे देता हूँ। तो, तो देखिए बच्चों ये जो हमारा बैग है, ये जो आप बैग देख रहे हैं, अगर मैं आपको बोलूँ कि तुमको इस बैग को ले जाना है कहीं पे, तो आप इस बैग को बच्चों खींचते खींचते आपका हालत पंक्चर हो जाएगा। लेकिन अगर मैं इस बैग में अगर कोई व्हील लगा दूं, यानी कि मैं एक चक्का लगा दूं, तो आप इस बैग को क्या कर पाइएगा, आप इस बैग को आसानी से खींच पाइएगा। तो यहाँ पे क्या हो, हो रहा है, हम Friction को कम करने के लिए क्या लगा रहे हैं, हम बैग में व्हील लगा रहे हैं यानी कि चक्का लगा रहे हैं। तो चलिए अगला पॉइंट है बच्चों हमारा, friction can be reduce by using ball bearing between the moving part of machine. तो देखो बच्चों ये जो आप देख रहे हैं पार्ट, इसी को हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं बॉल बेयरिंग। और, और इसका यूज हम कहाँ करते हैं बच्चों, इसका हम यूज करते हैं मशीन वगैरह में, और इसका यूज हम बच्चों अपने साइकिल में भी करते हैं। तो देखिए बच्चों जो भी हमारा साइकिल का चक्का जो रोटेट हो, होता है वो बॉल बेयरिंग के ही कारण हो पाता है। ये जो आप पार्ट देख रहे हैं इसी को तो हम बॉल बेयरिंग बोलते हैं, और ये जो फोटो है बच्चों ये हमारा साइकिल का है। तो देखिए बच्चों मैं आपको ये बताया कि जो भी हमारा मशीन पार्ट है उसको नचाने के लिए, रोटेट करवाने के लिए हम किस चीज़ का यूज करते हैं, हम बॉल बेयरिंग का यूज करते हैं। तो देखिए बॉल बेयरिंग का काम क्या है, देखिए बॉल बेयरिंग जो है बच्चों हमारा वो क्या करता है, तो ये जो है बच्चों वो स्लाइडिंग Friction को क्या क्या करता है, ये स्लाइडिंग Friction को रोलिंग Friction में कन्वर्ट कर देता है। तो अब हम देख लेते हैं फ्लूइड Friction. तो देखिए friction exerted by liquid and gas. तो चलिए बच्चों अब हम जान लेते हैं कि सबसे पहले ये फ्लूइड्स हो, होता क्या है। तो देखिए those substance which are able to flow easily. तो देखिए ऐसा सब्सटेंस जो आसानी से फ्लो हो सकते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, तो बच्चों उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम फ्लूइड बोलते हैं। और इसमें हमारा क्या आता है, तो इसमें बच्चों हमारा आता है लिक्विड और फिर हमारा गैस आता है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं क्या है हम हमारा। तो देखिए water and air are most common fluid. तो देखिए air exert frictional force on car, bus, aeroplane, rockets and bats. तो देखिए बच्चों मैं यहाँ पे एग्जांपल बता देता हूँ कि कैसे एयर है जो हमारा वो फ्रिक्शनल फोर्स लगाता है। तो देखिए बच्चों मैं यहाँ पे बता देता हूँ। तो देखिए बच्चों ये जो हमारा आप यहाँ पे एक एरोप्लेन को देख रहे हैं, तो ये जब चलता है बच्चों तो इस पे भी क्या लगता है, तो इस पे भी हमारा फ्रिक्शनल फोर्स लगता है। तो, तो देखिए इसका मोशन इस टाइप का है, इस, इसका जो मोशन है वो ऐसा है इस, इस डायरेक्शन में, लेकिन फ्रिक्शनल फोर्स इसके अपोजिट डायरेक्शन में लगता है, फ्रिक्शन फोर्स इसके अपोजिट डायरेक्शन में ही लगता है। तो चलिए मैं आपको एक और एग्जांपल दे देता हूँ। तो चलिए बच्चों ये जो हम यहाँ पे आप देख रहे हैं एक बर्ड है वो क्या कर रहा है, वो फ्लाई हो रहा है। तो इस पे भी बच्चों क्या लगता है, इस पे भी फ्रिक्शनल फोर्स लगता है। और ये फ्रिक्शनल फोर्स कैसा लगता है, तो जस्ट इसके मोशन के अपोजिट लगता है। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं। तो आगे है बच्चों हमारा, आगे है हम हमारा water exert a friction force on boat, speed boat, ship, submarine and fish. तो देखिए बच्चों ये जो हमारा वाटर है वो भी हमारा क्या लगाता है, वो भी हमारा फ्रिक्शनल फोर्स लगाता है। और वो किस पे फ्रिक्शनल फोर्स लगाता है, तो वो बच्चों हमारा बोट यानी कि नाव पे लगाता है, स्पीड बोट पे लगाता है, शिप पे लगाता है, सबमरीन पे लगाता है, और साथ ही साथ ये जो भी मछली होता है उस पे लगाता है। अब देखिए बच्चों ये जो पॉइंट है, ये जो मैं बताने वाला हूँ ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो अगला पॉइंट है बच्चों हमारा the frictional force exerted by fluid is known as drag force. तो देखिए बच्चों जो भी हमारा फोर्स जो हमारा लिक्विड के द्वारा एग्जर्ट होता है, लिक्विड एंड गैस के द्वारा, तो इन दोनों को हम क्या बोलते हैं, तो इसको हम बोलते हैं बच्चों ड्रैग फोर्स, ड्रैग फोर्स, ये आपको याद रखना है। तो चलिए अब हम आगे देख लेते हैं हमारा क्या है। तो देखिए बच्चों आगे है हम हमारा बच्चों the magnitude of frictional force और ड्रैग फोर्स। तो देखिए यहाँ पे बच्चों हमारा बात हो रहा है लिक्विड के द्वारा एग्जर्ट किया फोर्स और गैस के द्वारा एग्जर्ट किया फोर्स। तो देखिए ये जो भी हमारा फोर्स है बच्चों वो तीन क्राइटेरिया पे डिपेंड होता है। पहला है बच्चों हमारा स्पीड ऑफ द ऑब्जेक्ट, दूसरा है हमारा शेप ऑफ द ऑब्जेक्ट और तीसरा है बच्चा हमारा नेचर ऑफ द फ्लूइड। तो चलिए अब हम इन तीनों को डिटेल। तो पहला है हम हमारा higher the speed of the object through the fluid greater will be the frictional force. तो देखिए मैं ये आपको बहुत ही आसानी से बता देता हूँ। तो देखिए बच्चों मान लीजिए ये एक हमारा बस है और ये भी एक हमारा बस है। तो देखिए बच्चों ये इस डायरेक्शन में इसका मोशन है और इसका भी बच्चों इस डायरेक्शन में ही मोशन है। और ये जो बच्चों है हमारा बस वो 45 किलोमीटर पर आवर से चल रहा है और ये जो बस है बच्चों वो हमारा 100 किलोमीटर पर आवर से चल रहा है। तो बच्चों जितना ज़्यादा किसी भी चीज़ का स्पीड होगा उस पर ज़्यादा क्या लगेगा, उस पर फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा। तो इस पे जो है बच्चों वो कम फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा, वहीं पे इस पे जो है जो बच्चों वो बहुत ही ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा, बहुत ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा। अब मैं आपको एक और एग्जांपल बता देता हूँ। तो चलिए बच्चों अगर आप कभी बाइक चलाइएगा या साइकिल चलाइएगा तो आपका स्पीड कम होगा तो आप आपके शरीर पे हवा बहुत ही कम आएगा, लेकिन आप जैसे जैसे स्पीड बढ़ाइएगा जो आपके शरीर पे जो हवा आ रहा है वो बहुत ही ज़्यादा स्पीड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पे बच्चों जो फ्रिक्शनल फोर्स है वो ज़्यादा लगने लगता है। तो देखिए अगला है बच्चों हमारा the object having streamline shape face less friction force than the object who do not have streamline shape. तो देखिए बच्चों स्ट्रीमलाइन शेप क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए बच्चों मान लीजिए ये मेरा एक कार है, मैं अच्छा से समझा दूँ। तो देखिए बच्चों, ये एक मेरा कार है, ये क्या है, ये एक कार है हमारा, और मान लीजिए ये एक बस है, ये एक बस है, बस बस, ये क्या है, ये कार है और ये हमारा बस है। अगर मैं आपसे पूछूं कि इस पे सबसे ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स किस पे लगेगा, सबसे ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स, तो देखिए बच्चों बस पे हमारा सबसे ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा। तो देखिए क्यों लगेगा, तो देखिए बच्चों अगर इस पे फ्रिक्शनल फोर्स अगर लगा हवा का प्रेशर, तो ये ऐसे करके चला जाएगा, ये भी ऐसे करके चला जाएगा। लेकिन अगर बस पे लगेगा तो कहीं पे भी हवा फ्रिक्शनल फोर्स नहीं जा पाएगा। तो ये जो हमारा कार का शेप होता है बच्चों, इस, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं स्ट्रीमलाइंड शेप, स्ट्रीमलाइंड शेप। तो चलिए अब हम आगे देख लेते हैं। तो अगला है बच्चों हमारा, दो सेकंड में, तो देखिए बच्चों अगला है हमारा larger the size of the object moving through fluid the greater will be the frictional force. तो देखिए बच्चों अगर कोई भी चीज़ है वो जा रहा है हम हमारा, अगर उसका साइज ज़्यादा है तो उस पर फ्रिक्शनल फोर्स ज़्यादा लगेगा, अगर साइज कम है तो उस पर फ्रिक्शनल फोर्स कम लगेगा। तो देखिए आप यहाँ पे ही देख लीजिए, यहाँ पे ये जो हमारा कार का साइज है वो स्मॉल साइज है, तो इस पे फ्रिक्शनल फोर्स कम लगेगा। वहीं पे अगर कोई और कार रहा या बस है तो उसका साइज ज़्यादा है तो उस पर ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा। तो चलिए अग, तो अगला है बच्चों हमारा higher the viscosity thickness of the fluid greater will be the frictional force. तो, तो देखिए बच्चों अगर किसी भी फ्लूइड का थिकनेस ज़्यादा है तो उस पर ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा, और अगर थिकनेस कम है तो उस पर कम फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा। तो देखिए बच्चों यहाँ पे मैं आपको एग्जाम्पल दे देता हूँ, एयर हो गया और वाटर, वाटर हो गया। तो देखिए मैं आपसे पूछूं कि इन दोनों में से सबसे ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स किस पे लगेगा, तो मैं आपको बच्चों बता दूं कि सबसे ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स वाटर में लगेगा। क्यों? क्योंकि वाटर जो है हमारा वो डेंसर होता है, डेंसर यानी कि इसका जो थिकनेस है वो एयर से ज़्यादा होता है, और थिकनेस ज़्यादा होने के कारण इस पे जो फ्रिक्शनल फोर्स होता है वो ज़्यादा लगेगा, फ्रिक्शनल फोर्स इस पे मोर लगेगा।
चलिए बच्चों अब इस चैप्टर से जो भी रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको हम कर लेते हैं। और बच्चों क्वेश्चन करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। तो चलिए हमारा पहला क्वेश्चन है arrange force due to rolling, static, sliding friction in decreasing order. तो ये हमारा जो रोलिंग Friction है, स्लाइडिंग Friction है और स्टैटिक Friction है, इनको डिक्रीजिंग ऑर्डर में क्या करना है, इनको डिक्रीजिंग ऑर्डर में हमको लिखना है। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा बच्चों सी, यानी कि सबसे ज़्यादा हमारा Friction फोर्स किस में रहता है, स्टैटिक्स में रहता है, फिर हमारा स्लाइडिंग में रहता है, फिर हमारा रोलिंग में रहता है। तो चलिए अगला क्वेश्चन है बच्चों हमारा, a big wooden box is being pushed on the ground from east to west direction, the force the force of friction due to the ground will act on this box toward. तो देखिए यहाँ पे हमारा एक क्वेश्चन है कि ये जो हमारा बॉक्स है, ये बॉक्स है हमारा, वो किस डायरेक्शन में जा रहा है, वो हमारा ईस्ट से वेस्ट डायरेक्शन में जा रहा है। तो मैं आपको यहाँ पे डायरेक्शन बना के दिखा रहा हूँ। देखो बच्चों अगर किसी भी मैप, मैप का जो सबसे ऊपर वाला पार्ट होता है वो नॉर्थ होता है और साउथ होता है, और ये जो है हमारा वो वेस्ट होता है और ये हमारा ईस्ट होता है। तो हम हमारा जो बॉक्स है वो ईस्ट से वेस्ट की तरफ जा रहा है, यानी कि हमारा बॉक्स का मोशन का डायरेक्शन इस साइड है।
तो हमसे पूछ रहा है कि Friction फोर्स किस साइड रखे लगेगा। तो देखिए Friction फोर्स इसके अपोजिट में लगेगा, Friction फोर्स इसके अपोजिट में लगेगा। तो Friction फोर्स हमारा ईस्ट, ईस्ट डायरेक्शन में लगेगा, ईस्ट डायरेक्शन। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं। आगे क्वेश्चन है बच्चों हमारा, spring balance can be use to measure. तो देखिए स्प्रिंग बैलेंस का यूज हम बच्चों वेट नापने के लिए भी करते हैं और फोर्स नापने के लिए भी करते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। अब देखिए बच्चों हमारा अगला क्वेश्चन है कि if the sliding friction between the two surface is found to be 8 newton, then the static friction between two surface is mostly likely to। तो देखिए बच्चों हमारा बोल रहा है कि हमारा जो स्लाइडिंग Friction है उसका मेजर कितना है, तो उसका 8 न्यूटन है मेजर। तो अब हमसे पूछ रहा है कि इसका स्टैटिक Friction कितना होगा। तो देखिए बच्चों स्लाइडिंग जो स्टैटिक Friction है वो सबसे ज़्यादा होता है, तो ये स्लाइडिंग Friction से भी ज़्यादा होगा। तो ये 8 न्यूटन से ज़्यादा कोई अगर फोर्स है तो वो है हमारे पास ऑप्शन में 10, तो इसका आंसर हो जाएगा 10। तो चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, a body shape which offer very little resistance to flow of air और वाटर अराउंड इट। तो देखिए इसको हम बोलते हैं बच्चों streamlined shape, sorry streamlined shape. तो चलिए अब हम आगे देखते हैं। आगे क्वेश्चन है हमारा बच्चों, which of the following does not have a streamlined shape. तो इनमें से स्ट्रीमलाइंड शेप किसके पास नहीं है? तो देखिए बच्चों एरोप्लेन के पास होता है, बोट के भी पास होता है, बर्ड के भी पास होता है, लेकिन बस के पास नहीं होता है। तो हमारा आंसर होगा क्या होगा, आंसर होगा हमारा बच्चों डी। तो देखिए अगला क्वेश्चन है बच्चों हमारा, the frictional force exerted by fluid is called. तो देखिए फ्लूइड के जो द्वारा जो भी फ्रिक्शनल फोर्स एग्जर्ट होता है उसको हम बोलते हैं बच्चों ड्रैग फोर्स। और मैं आपको फिर से बता देता हूँ फ्लूइड हमारा होता क्या है, जो फ्लो हो सके। तो इसमें हम हमारा आता है बच्चों लिक्विड और इसमें आता है हमारा एयर, यानी कि गैस आता है हमारा। तो चलिए अब हम आपको अगला क्वेश्चन बताते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, ball bearing is a device which convert, ball bearing is a device which convert. तो देखिए बॉल बेयरिंग क्या करता है, वो जो है बच्चों हमारा स्लाइडिंग Friction को किस में कन्वर्ट कर देता है, वो स्लाइडिंग Friction को रोलिंग Friction में कन्वर्ट कर देता है। यानी कि ये जो है स्लाइडिंग Friction को क्या करता है, रोलिंग Friction में कन्वर्ट कर देता है। तो चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो बच्चों अगला क्वेश्चन है हमारा, the magnitude of drag friction does not depend on. तो देखिए इसमें से हमको बताना है कि ड्रैग Friction का मैग्नीट्यूड किस पे डिपेंड नहीं होता है। तो देखिए बच्चों स्पीड ऑफ ऑब्जेक्ट तो नहीं, स्पीड ऑफ ऑब्जेक्ट पे वो डिपेंड होता है, शेप ऑफ ऑब्जेक्ट पे भी होता है, साइज ऑफ द ऑब्जेक्ट। लेकिन ये जो डी वाला ऑप्शन है मटेरियल ऑफ ऑब्जेक्ट मेड, ये नहीं होता है। तो देखिए अगला क्वेश्चन है बच्चों हमारा, Friction डिपेंड ऑन द। तो देखिए Friction हमारा नेचर ऑफ द ऑब्जेक्ट पे भी डिपेंड होता है और साथ ही साथ force with which surface are press. तो इसका आंसर हो जाएगा सी। तो बच्चों हमारा क्वेश्चन हो चुका है। अब आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।